बुलंदशहर हिंसा को आज एक महीने का समय बीत चुका है। जहां एक ओर हिंसा की लपटों में बहुत कुछ जल गया है, वहीं राजनीति करने वाले लोग इसमें अभी भी रोटियां सेक रहे हैं। हिंसा का लोगों की ज़िंदगी पर खासा प्रभाव पड़ा है। हालांकि यहां आम लोगों की ज़िंदगी अब पटरी पर आने लगी है, लेकिन हिंसा में अपनों को गंवाने वाले लोगों के जख्म अब भी हरे हैं।
अभी भी वहाँ पर पूरी तरह से जो हालात हैं वो सामान्य नहीं हो पाए हैं। हमारे साथ में कुछ खबर नवीस हैं जो
हम बात करते हैं श्रीपाल जी, तो धीरे धीरे देखिए जिंदगी अब पटरी पे आ रही है। लगातार पुलिस भी, पहले जब पुलिस ने तेजी से कार्रवाई की तो तमाम तरह के आरोप पुलिस प्रशासन को झेलने पड़े, लेकिन अधिकारी यहाँ से हटाए गए, नए अधिकारी यहाँ नियुक्त किए गए। अब कार्रवाई भी जिस तरह से एक के बाद एक आरोपी जो नामजद है इसमें पकड़े जा रहे हैं, आमतौर पर हम जो देख रहे हैं और हम जो समझ रहे हैं, अब हम चिंगरावटी जा भी रहे हैं, हालात सामान्य हो रहे हैं धीरे धीरे, और जो चौकी थी उसको भी धीरे धीरे रिपेयर कराया जा रहा है।
की अगर बात करें तो ये जो पूरा घटनाक्रम जिस तरह से हुआ, इसके क्या साइड इफेक्ट हैं वहाँ पे?
हम्म। देखिए, जो साइड इफेक्ट तो सबसे बड़ा है, जो अज्ञात में पुलिस ने नामजद करे हैं, उसके कारण जो गांव के जो युवा लोग हैं, जो महिला हैं, वो पुलिस के डर से गांव छोड़कर बाहर चले गए हैं।
हम्म। जी।
कोई लोग वहाँ नहीं है, कुछ काम जो खेत में काम किसान करने जा रहे हैं वो नहीं कर पा रहे हैं, उनका वो काफ़ी नुकसान हो रहा है जी।
जी।
अभी हम गए थे, गांव के लोगों से बातचीत की है। जो गांव के कुछ लोग हैं वो खेतों में रात काटते हैं, कुछ लोग दिन में आते हैं, अपने पशुओं का काम करते हैं, ये खेत का काम करते हैं और उसके बाद रात को क्योंकि पुलिस का अभी भी क्योंकि डर बना हुआ है, पुलिस लगातार छापेमार कार्रवाई कर रही है।
हम्म। आज फिर जो अलीगढ़ और बुलंदशहर का बॉर्डर है वहाँ पर भी गौकसी की घटना हुई है, जिसके बाद हालांकि प्रशासन पहली जब पहली बार इस तरह से देखा गया कि प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद था और प्रशासन ने आनन फानन में पूरे मामले को कंट्रोल कर लिया। और अभी भी आज फिर दो जो युवक हैं उन्होंने अपनी कोर्ट में जाके सरेंडर किया है। अब तक यहाँ पर बत्तीस लोगों को बुलंदशहर हिंसा प्रकरण में गिरफ्तार किया जा चुका है। श्रीपाल तेवतिया, ईटीवी, बुलंदशहर।